हेलो फ्रेंड्स, मैं हूं राकेश और आप देख रहे हैं Nurses Hub यूट्यूब चैनल। तो फ्रेंड्स, Rajasthan CHO के डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन से रिलेटेड नोटिफिकेशन है ऑफिशियल, वो जारी हो गया है। उसमें यह है कि जो आपको कौन-कौन से डॉक्यूमेंट्स हैं वो अपलोड करने हैं, कैसे आपका जो डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन होगा, पूरी डिटेल इस वीडियो के अंदर अपन डिस्कस करेंगे। तो वीडियो को शुरू से अंत तक देखते रहना। अपने जितने भी दोस्त हैं जो सीएचओ से रिलेटेड जो कन्फ्यूजन में है, उनको ये वीडियो शेयर कर देना और चैनल पर नए हो तो चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कर लेना। तो सबसे पहले ये है कि आपको 27 तारीख को, मतलब कल, आपको एक एसएमएस के द्वारा एक आपको एक लिंक मिलेगा। उस लिंक के ऊपर आपको क्लिक करना है, आपके जो डॉक्यूमेंट्स हैं उनको वहाँ पर अपलोड कर देना है। तो आपके जो डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन है वो आपके जो भी संभाग है उनमें जो गवर्नमेंट कॉलेज है, गवर्नमेंट कॉलेज ऑफ नर्सिंग, वहाँ पर आपके डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन किए जाएंगे। तो उसके लिए आपको, आपके जो डॉक्यूमेंट्स हैं वो आपको अपलोड कर देने और अपलोड किए गए जो डॉक्यूमेंट्स हैं उनकी आपको प्रिंट आउट निकाल के अपने जितने भी डॉक्यूमेंट्स हैं उनके दो सेट आपको तैयार कर लेने। तो आवेदन पत्र जो आपने आवेदन किया था उसका जो प्रिंट आउट निकालना है, आपका जो एडमिट कार्ड है उसका प्रिंट आउट और आपकी जो कलर फोटो है और आईडी है, आधार कार्ड, वो सभी आपकी इसमें प्रिंट आउट में होने चाहिए। अपलोड ऑनलाइन जो आप, आपने अपलोड किए हैं उन सभी का प्रिंट आउट निकाल के अंडरटेकिंग और शपथ पत्र की स्व हस्ताक्षरित दो दो प्रतियां आपको साथ में at the time of document verification 30 तारीख को आप, आपको वहाँ पर लेके जाना है। और जितने भी आपके जो डॉक्यूमेंट्स हैं जो आप अपलोड करते हैं उन सभी का आपके पास ओरिजिनल डॉक्यूमेंट आपके पास होना ज़रूरी है। अब आपके पास कौन-कौन से डॉक्यूमेंट होने चाहिए? बोनाफाइड सर्टिफिकेट, मूल निवास आपका होना चाहिए। अगर आपके पास मूल निवास नहीं है तो आपको अनरिजर्व कैटेगरी के अंदर वहाँ पर माना जाएगा, जो रिजर्व कैटेगरी का बेनिफिट है वो आपको नहीं दिया जाएगा। अब आता है caste certificate, S C, S T, non T S P, T S P, उसका भी आपके पास होना चाहिए। ओ बी सी का certificate, M B C certificate, E W S certificate, उसके बाद में आता है टी एस पी सर्टिफिकेट, उसके बाद आता है सैरिया caste certificate, marriage certificate, widow certificate, death certificate जो है आपके जो हस्बैंड का वो। नेक्स्ट है ex serviceman certificate, sports person certificate, disability certificate, tenth की मार्कशीट और उसका certificate, qualify GNM, BSc nursing, BMS, उनका आपके पास जितने भी मार्कशीट है बीएससी इन कम्युनिटी हेल्थ और BSc nursing with integrated course in community health और बीपीसीसीएचएन फ्रॉम इग्नू। अगर किसी ने बीपीसीसीएचएन का जो कोर्स है वो कर रखा है तो वो जो कि 2019 से बाद के जो भी कैंडिडेट हैं उनके पास ये जो डिग्री है वो आप सर्टिफिकेट है वो उनके पास मिलेगा, तो वो भी आपके पास होना चाहिए। अगर किसी के पास में इग्नू से जिन्होंने ये किया है तो उनको यहाँ पर पात्र माना जाएगा और उनको सीधे नियुक्ति की दी कर दी जाएगी। जिनके पास B P C C H N का सर्टिफिकेट है तो उनको छः महीने का जो कोर्स है वो नहीं करवाया जाएगा, उनको डायरेक्ट है वो ज्वाइनिंग दे दी जाएगी। और जिनके पास अगर ये सर्टिफिकेट नहीं है तो उनको सिक्स मंथ की ट्रेनिंग देंगे, उसके बाद एक एग्जाम होगा, एग्जाम को क्वालिफाई करना होगा, क्वालिफाई करने के बाद उनको वहाँ पर पोस्टिंग दी जाएगी। उसके बाद आता है वैलिड रजिस्ट्रेशन फ्रॉम आरएनसी। अगर का, किसी के पास आरएनसी का रजिस्ट्रेशन रिन्यू करवाने के लिए भेज रखा है तो उनके पास रजिस्ट्रेशन स्लिप होगी, उस स्लिप को भी वो वहाँ पर अपलोड करके और उसको आपका डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन करवा सकता है। आरबीएम जो कि बीएमएस जो कैंडिडेट है उनके पास वो रजिस्ट्रेशन होना चाहिए। तो ये जितने भी रजिस्ट्रेशन थी, रजिस्ट्रेशन की पूरी प्रोसेस हो गई। अब उसके बाद में अब अपन बात करते हैं डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन की प्रक्रिया क्या क्या रहेगी। अब इसमें डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन है वो सत्ताईस तारीख को आपको ऑनलाइन लिंक मिलेगा, वहाँ से आपको अपलोड कर देने और तीस तारीख से आपके डॉक्यूमेंट ऑफिशियली वेरिफिकेशन होना स्टार्ट हो जाएंगे। तो अजमेर के अंदर गवर्नमेंट कॉलेज है, अजमेर है, उसके अंदर जोधपुर है गवर्नमेंट कॉलेज, कोटा है government college, MBS hospital campus, Udaipur है उसके अंदर आरएनटी मेडिकल कॉलेज है, बीकानेर है उसमें जो मेडिकल कॉलेज ग्राउंड है वो बीकानेर, जयपुर है उसके अंदर तीन है, state institute of health and family welfare Jhalana Dungri Jaipur, दूसरा है एसएमएस हॉस्पिटल कैंपस है और तीसरा है सरदार पटेल मार्ग सी स्कीम जयपुर आरएनसी है। ये तीन जगह जयपुर में वहाँ पर आपके डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन किए जाएंगे। कुछ कैंडिडेट की जो लिस्ट आई थी उसके अंदर उनको विचाराधीन कैटेगरी के अंदर डाला गया था, तो वो जो कैंडिडेट है उनको भी जो ऑनलाइन है जो लिंक के माध्यम से उनको भी डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन करवाने हैं। डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन करवाएंगे उस टाइम पे आपको वेरीफायर का एक सर्टिफिकेट वहाँ पर आपसे एक साइन, दो प्रति होंगी, उसमें एक साइन करवा के आपको दे देंगे और एक वो अपने पास रख लेंगे और उसके बाद में आपका कंप्लीट होने के बाद आपका जो डॉक्यूमेंट है उसको फ्रीज कर दिया जाएगा, मतलब सबमिट कर दिया जाएगा।
एक इसमें इम्पोर्टेंट जो पॉइंट है आरएनसी का टेंथ नंबर पॉइंट, तो कुछ कैंडिडेट क्या है कि जिन्होंने रजिस्ट्रेशन चेंज करवा के अदर स्टेट के अंदर जो जॉब कर रहे हैं उनके लिए ये है कि अब वो सोच रहे हैं कि जो पुराना जो एडमिट कार्ड है फोटोकॉपी उससे मैं वहाँ पर डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन करवाऊँ। तो यहाँ पर क्या है कि वहाँ पर एक मशीन लेके वो बैठे रहेंगे और वहाँ पर ऑनलाइन हाथों हाथ वो वेरीफाई करेंगे आपके रजिस्ट्रेशन नंबर को। अगर वहाँ पर रजिस्ट्रेशन नंबर वेरीफाई हो जाएगा तो ही आपको क्वालिफाई माना जाएगा, अदरवाइज आपको डिसक्वालीफाई कर देंगे। यहाँ पे जो दिव्यांग श्रेणी के जो कैंडिडेट हैं उनको जो हॉस्पिटल से जो मिलेगा उस टाइम पे आपको वो सर्टिफिकेट वहाँ पर लेके जाना है और उसके बाद में भी वहाँ पे आपको जो लास्ट जो डेट होगी उसके टाइम पे आपको मेडिकल कॉलेज या हॉस्पिटल में उपस्थित होना आवश्यक रहेगा। वहाँ पर फिर से आपका जो सर्टिफिकेट है वो वहाँ पर बनाया जाएगा। अब आपके जिस टाइम पे डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन होंगे उस टाइम पे आपको जितने भी अगर कोई एरर होगा उनको वहाँ से निकाल दिया जाएगा और एक फाइनल जो लिस्ट है वो निकाल ली जाएगी। और जिनका जो सिलेक्शन होगा उनको पाँच हेल्थ एंड वेलनेस सेंटर है वो वहाँ पर भरने का विकल्प दिया जाएगा। जिसका भी जैसे सिलेक्शन होगा जिस भी संभाग से उसको उसी संभाग के अंदर पाँच हेल्थ एंड वेलनेस सेंटर है वो ऑप्शन प्रायोरिटी के हिसाब से भरने को दिया जाएगा। जो दिव्यांग जो कैटेगरी के जो कैंडिडेट हैं उनको एक फिक्स डेट निर्धारित करके उस दिन उनको बुलाया जाएगा और उस दिन मेडिकल बोर्ड वहाँ पर बिठाया जाएगा और मेडिकल बोर्ड ही उनको जो पात्रता है उस चीज़ के लिए उनको वेरीफाई करेगा। अब इसमें इंपॉर्टेंट एक बात आती है पॉइंट नंबर ट्वेंटी, डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन है। अगर आपके बीस नौ दो हज़ार बीस को लास्ट डेट मान के डॉक्यूमेंट की कोई भी डॉक्यूमेंट्स हैं उनको बीस नौ दो हज़ार बीस लास्ट डेट मान के और उसी डेट के अकॉर्डिंग आपके डॉक्यूमेंट को वेरीफाई किया जाएगा। अगर कोई डॉक्यूमेंट इसके बाद के अगर आप होते हो क्वालिफाई तो उसको वहाँ पर डिसक्वालीफाई कर दिया जाएगा। डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन के दौरान कोई भी आपको टी ए डी ए नहीं दिया जाएगा और वहाँ पर जो आपका पहुँचने का जो टाइम है वो सुबह दस बजे, दो शेड्यूल होंगे उसमें एक रहेगा सुबह दस से एक बजे का और दूसरा रहेगा उसमें दो बजे से पाँच बजे तक तक का आपका टाइम दिया जाएगा। अगर कोई कैंडिडेट है वो निर्धारित टाइम के ऊपर अगर वहाँ पर किसी कारण की वजह से नहीं पहुँच पाता है तो विशेष परिस्थितियों में नोडल अधिकारी जो होंगे उसको एक शेड्यूल डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन के लिए अलग से उनको एक डेट है वो वहाँ से इशू करवा सकते हैं।
अगर आपने वो डेट इशू करवाने के बाद में भी अगर आप वहाँ पर नहीं पहुँच पा रहे हो तो फिर आपको नेक्स्ट डेट दी जाएगी। अगर उस डेट पे भी नहीं पहुँच पा रहे हो तो आपको वहाँ पर डिसक्वालीफाई कर दिया जाएगा। और प्रेजेंट में जो कोरोना जो चल रहा है उसको आपको ध्यान में रखकर ही सारा काम आपको करना होगा। तो ये सभी इंपॉर्टेंट पॉइंट थे। और फिर भी अगर आपका कोई डाउट हो तो आप कमेंट करके हमें बता सकते हैं। हम अगर इम्पोर्टेंट अगर आपका कोई क्वेश्चन होगा तो उसका आपका रिप्लाई ज़रूर देंगे। टेलीग्राम पर जुड़ना चाहते हैं तो टेलीग्राम का ग्रुप का लिंक है वो वीडियो के डिस्क्रिप्शन में है। दस हज़ार से ज़्यादा कैंडिडेट उसमें जुड़ चुके हैं। सबसे पहले न्यूज़ है वो उस ग्रुप के अंदर डाल दी जाती है।